नमस्कार और वेलकम प्रफेर्ड वेल्कम प्रशान दवन यहां पे आप ठीक पड़ रहे हैं चनक्या एंड भगवत गीता फॉर दे इंडियन मिलिटरी हाली बहीं यह प्रपोजल सामने आया है कि क्यों न जो हाइर मिलिटरी ट्रेनिंग इंसिट्यूट्स हैं वहां पर हम अ इनिशिली आप सोचोगे वेट अर्धशास्र अर्धशास्र एकोनोमेक से रिलेटेड नहीं है तो मिलिटरी आफिसर्ड दिए अर्धशास्र सरफ एकोनोमेक से रिलेटेड नहीं है अर्धशासर में आचारा चनक्याने statecraft मतलब कि country को manage कैसे करना है एकोनोमिक policy और military strategy के वा में जीरे हैं जहांपर हमारे पास ये बुक इजिली पढ़ने को अविलेबल है क्योंकि आप लोग जान के हरान होंगे मगर ये किताब बारवी संचरी के बाद गायब हो गई थी इसके स्क्रिप्चर्स बिलकुल गायब हो गई थे इसको re-discover किया गया था 1905 में और उसके बाद से लगादार इसकी publications हुई है तो इसलिए हाँ पर मैं कहूँगा कि आज के समय हम लोग lucky हैं कि हम उस generation में आते हैं जो बहुत ये आसानी से Indian history के greatest strategist आचारे चलग के द्वारा लिखी की किताब properly पढ़ सकते हैं क्यार ये तो है अर्चास्र जो दूसरी book यहाँ पर recommend करी गई है भगवत गीता ये अपने आप में इसके बारे में क्या कहूँ है ये ultimate किताब है अगर एक human being खुद पर control पाना चाता है अपनी life में discipline आना चाता है तो this is the ultimate book for that गांदी जी ने कहा था कि जब भी मेरे mind में doubts आते हैं मैं समझ नहीं पाता कि मुझे करना क्या है मैं भगवत गीता के पास ही जाता हूँ वहाँ से मुझे दिशा मिलती है कि मुझे क्या करना है और over the years आप अगर देखो तो Indian army के various major generals ने openly ये कहा है कि भगवत गीता अपने आप में एक military manual है सब को ये किताब पढ़नी चाहिए especially army officers को अगला सवाल यहाँ पर आप ये पूछेंगे अच्छा ठीक है तो recommendation आईए कि इन दो books के जो chapters हैं या फिर overall इन books को ही हम Indian military officers के जो syllabus है उसमे आड़ कर दे मगर ये recommendation कहां से आई है और क्या ही almost done है क्या होनी वाल है तो इसका answer है नहीं देखो recommendation अभी आई है College of Defense Management से इन्होंने हाली में एक internal study करी ये ढूणने के लिए कि कैसे जो इनका syllabus है ये improve कर सकते है पहली बाद ये जान लो College of Defense Management क्या है ये इंडिया का एक बहुत ही important institute है for military officers ये located है तिलंगाना में ये याद रख लेना क्योंकि आप से exam में पूछ सकते हैं इसके वारे में क्योंकि since ये अब news में आ चुका है CDM में देखो जो higher rank के military officers हैं जिन्होंने काफी service अल्रेडी कर रखी होती है वो advanced training के लिए यहाँ पर जाते हैं यहाँ पर आप कह सकते हैं वो लोग training लेते हैं जो कल को Indian Air Force, Indian Navy, Indian Army के बिल्कुल top level officers बनते हैं तो यहाँ पर आप देखोगे ये इनका staff का batch होता है और यहाँ पर ना सिर्फ Indian Army officers या Navy या Air Force के officers बहार की country के जो officers हैं कई Asian country से तो ये ना सिर्फ भारत में दुनिया भर में एक बहुती जादा प्रसिद institute है तो यहाँ पर एक internal study हुई उस internal study में recommend किया गया कि in the future हम यहाँ पर भगवत गीता और आचारे चनक्य की किताब है अर्शासर इसके chapters हम add कर सकते हैं इससे हमारे जो officers हैं उनको फायदा होगा decision making में उनको help मिलेगी क्योंकि आहाँ पर आपको देहना होगा ये जो सब लोग हैं ये आप क्या सकते हैं भारत की military power का brain है in the end कल को जब war होगी तब यही लोग निर्ने लेंगे यही decide करेंगे कि हमको क्या भी के लिए defense करना चाहिए attack करना चाहिए what should be our strategy तो इनका जो slaves होता है यहाँ पर in CDM यह काफी important होता है यहाँ पर एक बाद जाने वाली यह है कि इस type के जो institutes हैं जैसे के CDM है यह दुनिया के हर देश में आपको वैसे मिलेंगे हो सकता है कि यह जारा भैतरीन ना हो मगर exist करते हैं एसे institutes in Russia, China, Japan, US वहाँ पर भी आपको मिलेंगे एसे institutes और पढ़ाई की अगर हम बात करें यहाँ पर तो roughly same पढ़ाई होती है almost हर देश में कि military strategy क्या होनी चाहिए psychology of warfare क्या होती है recent क्या developments आ रही है क्या ने tactics आ रहे है warfare में तो यह सब जो चीजे हैं दुनिया भर में कुछ हद तक मैं काऊंगा standardized है थोड़े बहुत changes आपको मिलेंगे country की terrain के हिसाब से मगर roughly same ही पढ़ाई होती है almost पूरी दुनिया में मगर कई देश हैं जिन्होंने standardized slivers में अपनी country की जो special books हैं वो भी add कर रखी है for example मैं आपको बढ़ाता हूँ Russia में एक बहुती famous किताब है जो हर Russian army general पढ़ता है चुली ना सिर्व इनका army general air force निदी का जो यहाँ पे इनके top level officers होते हैं उनको भी कहा जाता है के आपको यह किताब पढ़नी है किताब का नाम क्या है किताब का नाम है यहाँ पर foundations of geopolitics और चिन इंतरेस्निया कनीगा बहुत अच्छी किताब है बहुत interesting किताब है और इस किताब में जो basic बात करी गई है वो है अखंड रश्या के बारे में जिस तरीके से हम बात करते हैं खंड भारत की के एक दिन भारत का प्रॉपर तरीके से हम विस्तार करेंगे बहुत सी और कंट्रीज मर्ज हो जाएगी इंडिया में वैसे ही रश्या का यहाँ पर थौट है के पूरा युरेश्या ना सिर्फ एश्या इनका सफना बहुत बड़ा है यह ड्रीम करते हैं के एक दिन पूरा वेस्टन यूरोप पॉर्टुगल से लेकर नीचे इंडिया यह सब इंफ्लूएंस में होगा रश्या के और पूरे युरेश्या में यह बनाएंगे एक रश्या एंपायर तो यह बहुत अच्छी किताब है और जियोपॉल्टेक्स मिलिटरी स्ट्राड़जी यह सब को रीड करवाते हैं तो इसी तरीके से हर कंट्री में स्पेशल बुक्स मिलेंगी आपको जो उसी कंट्री से निकली है जो अपने आर्मी ओफिसर्स को वो पड़वाते हैं तो इंडिया में देखो यह कल्चर इतना है नहीं हमारा जो आप देखोगे स्लेबस वो काफियत तक वेस्टनाइजड है और अब जाकर हम 2021 में सोच रहे हैं कि हमारे देश से जो बड़े military strategies निकले हैं अचारे चणक्या उनकी जो टीचिंग्स हैं वो भी तो मिलनी चाहिए हमारे आर्मी ओफिसर्स को मगर अब इस आइडिया को लेकर controversy खड़ी हो गई है अभी के लिए देखो जो यह recommendation है इस पर भी अभी काफी discussion होने थे यह recommendation भी अभी official थी नहीं यह बस एक report में लिखा था कि आसाम कर सकते हैं मगर अभी से ही इस proposal पर controversy स्टार्ट हो चुकी है controversy यह है कि for example जो Congress Party अइडिया में इन्होंने आपर यह का है इनके जो spokesman ने किये के मिश्रा ने भी help कर दी जो काफी obvious बात है I mean Cargill War का reference जिना important नहीं है वैसे ही आप अगर देखो तो Indian military में आज के समय बहुत ही important positions में आपको Muslim soldiers मिलेंगे हमारे बहुत सारे जो scientists हैं DRDO वो Muslims हैं and they are all patriots मगर यहाँ पे Congress ने यह का है कि इन books को अगर हम army के curriculum में add करते हैं तो इससे एक बहुत ही जड़ा खराब मैसे जाएगा है उन्हें यहाँ पर यह का है The government should at least not do politics in military matters तो अब question यहाँ पर यह आता है कि क्या जो यह decision है यह ठीक है यहाँ पर इन दोनों किताबों को add करने का in the military syllabus या फिर अभी के लिए यह नहीं करना चाहिए Now इनकी जो यह statement है इसके पीछे भी एक reason है Reason यहाँ पर यह है कि कुछ समय पहले एक fake news सामने आई थी News असली नहीं थी मगर एक ऐसी हवा में बात फैल गई कि जो National Institute of Open School है NIOS उसना यह decide किया है कि यह लोग अपने syllabus रेफ ने करी कलम में यह लोग गीता और रमाण को add करेंगे और यह जो मदरसास है वहाँ पर ही पढ़ाई जाएगी अब यह काफी controversial decision था बात में NIOS ने बोला कि कुछ हम ऐसा नहीं कर रहे है जिसने भी यह ख़बर फिलाई है अगर ऐसा करना है तो जो कुरान है यह भी mandatory करो यह issue in the past जब सामने आया था तो बिलकुल कुछ problems create हुई थी मगर the military is a different domain altogether तो यहाँ पर मैं in the end आप से पूछना चाहूँगा कि आपके हिसाब से military curriculum में इन दो किताबों को add करना चाहिए या फिर नहीं अगर नहीं add करना चाहिए तो please अपना जो reason है यह भी लिखेगा I'm sure all of us would like to have a healthy discussion on this in the comment section और finally आपर मैं यह भी add कर दूँ कि आप किसी भी exam की त्यारी कर रहे है चाहिए SSE, UPSC, bank, any examination simply जाओ unacademy.com पे और यहाँ पे आप purchase कर सकते है the exam of your choice now for example आपको सिर्व UPSC optional की त्यारी करनी है UPSC prelims और mains की त्यारी आपकी हो चुकी है तो simply यहाँ पर click करो on optional और यहाँ पे आप खरीज सकते हैं यह course यह जो course है इसकी duration भी यहाँ पे आपको मिल जागी आपके पास options होंगे आप purchase कर सकते हैं 24 month, 36 month course 24 month का जो course है सिर्व UPSC optional का यह आपको पड़ेगा सिर्व 1667 रुपीज पर मन्त मगर यह price भी पे मत कर देना यूज करो यहाँ पे promo code PD10 and the price says shall fall so use the code PD10 and save your hard earned money so इसी note के साथ यह है आपर वीडियो का अंद thank you for listening and as always God bless you all